दोस्तों very good morning to all of you. आज के इस शानदार वीडियो में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पिछले दो दिनों के Current Affairs को डिस्कस करेंगे। तो आज के इस वीडियो में हमारा पहला प्रश्न बना है कि हाल ही में पाकिस्तान के किस क्रिकेटर ने टी ट्वेंटी क्रिकेट के फॉर्मेट में सबसे तेज 2000 रन बनाने के मामले में विराट कोहली को भी पीछे छोड़ दिया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बाबर आजम इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो option number D Babar Azam इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं और ऐसा करने में उन्होंने विराट कोहली को भी पीछे छोड़ दिया है। और जब भी कोई खिलाड़ी विराट कोहली का रिकॉर्ड तोड़ेगा तो समझो कि वो क्वेश्चन डेफिनेटली एग्जाम में पूछा जाना है। तो इसमें आप देख सकते हैं बाबर आजम का ये फ़ोटो जिसको हाल ही में आ, शेयर किया गया है। तो बाबर आजम ने टी ट्वेंटी रन्स जो होते हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट में 2000 रन पूरे किए हैं, जो कि ऐसा करने वाले पूरी दुनिया के पहले खिलाड़ी बने हैं जिन्होंने इतनी कम से कम पारियों में ही 2000 रन बना लिए हैं। एग्जाम में आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि बाबर आजम ने कितनी पारियों में इतने रन बनाए हैं, तो इन्होंने मात्र बावन पारियों में, ओनली 52, मात्र बावन पारियों में 2000 रन का आंकड़ा पार किया है, जो कि अब तक किसी और खिलाड़ी द्वारा नहीं किया गया है। और विराट कोहली इससे पहले इस रिकॉर्ड को अपने पास में रखते थे। विराट कोहली ने 2000 रन बनाने के लिए छप्पन पारियों का खेल खेला था। तो विराट कोहली ने छप्पन और बाबर आजम ने मात्र बावन पारियों में 2000 रन बना लिए हैं। आगे चलते हैं, क्वेश्चन बनेगा कि अप्रैल 2021 में कौन सा देश ट्रेकोमा बीमारी को खत्म करने वाला दुनिया का दूसरा अफ्रीकी देश बना है? तो दूसरा अफ्रीकी देश बना है हाल ही में गाम्बिया। तो गाम्बिया नाम से ये जो देश है गाम्बिया, ठीक है, ये अफ्रीका का दूसरा ऐसा देश बना है जिसने कि एक बीमारी होती है जिसको बोलते हैं ट्रैकोमा। तो ट्रैकोमा नाम से ये जो बीमारी है इसको ख़त्म करने वाला दूसरा अफ्रीकन देश बना है गाम्बिया। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं एक डॉक्टर है जो कि आंखों में कुछ ऑपरेशन कर रहा है। इसका मतलब हो गया ये जो ट्रैकोमा नाम से बीमारी है ये आइस इन्फेक्शन, आंखों के इन्फेक्शन से आधारित है। इसमें आंखों का इन्फेक्शन हो जाता है चूँकि ये पूरे अफ्रीका का दूसरा देश बना है, इससे पहले भी एक देश है जिसका नाम है घाना। तो घाना देश है अफ्रीका का, ये वर्ष 2018 में इस बीमारी को समाप्त करने वाला अफ्रीका का पहला देश बना था। उसके बाद में दूसरा देश बना है गाम्बिया। अब ये जो बीमारी है ट्रोकोमा, ये आँखों के इन्फेक्शन से संबंधित एक बीमारी है और ये एक बैक्टीरियल डिजीज़ है, ठीक है। ये बैक्टीरिया से फैलता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। गैम्बिया के बारे में समझते हैं, इसकी कैपिटल जो है, राजधानी जो है वो है बंजुल और इसकी जो मुद्रा है उसका नाम है डलासी। ये दोनों चीज़ें आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। अफ्रीका के मैप में हम लोग देखेंगे गाम्बिया कहाँ पर स्थित है, तो इसमें आप देखेंगे ये रहा अफ्रीका का मैप, पूरा ये अफ्रीका आपको दिख रहा होगा, जिसमें कि आपको देखो एक लेक विक्टोरिया भी दिख रही है जो कि अफ्रीका में है। ऊपर की तरफ मेडिटेरियन सी है, बगल में रेड सी है। तो ये आप इक्वेटर वाली ये जो लाइन गई है ये, इससे ऊपर आपको ये कोने में ये जो ऊपर की तरफ में देश दिख रहा है ये है गाम्बिया, जिसके बारे में यहाँ पर डिस्कशन हो रहा है। क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में ई पंचायत पुरस्कार 2021 प्रदान किए गए हैं। तो क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में कैटेगरी वन श्रेणी कैटेगरी वन श्रेणी वन के तहत ई पंचायत पुरस्कार 2021 में पहला स्थान किस राज्य को प्रदान किया गया है? तो आंसर हो जाएगा Uttar Pradesh. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हाल ही में ई पंचायत पुरस्कार 2021 को एक चीज़ याद रखना, श्रेणी वन कैटेगरी वन में अगर पूछे तो यूपी को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो पुरस्कार है ये तीन कैटेगरी के तहत दिया गया है, category one, category two, category three. अगर इसमें मैं आपसे बोलूँ कैटेगरी टू में किसे दिया गया है तो फिर यूपी इसका राइट आंसर नहीं होगा। सिर्फ कैटेगरी वन श्रेणी वन के तहत यूपी को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। अब इसमें आप लोग देखेंगे कि हाल ही में ई पंचायत पुरस्कार 2021 प्रदान किए गए हैं और ये ऐसे उत्तर प्रदेश को जो ये इसमें पहला स्थान मिला है वो इसको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का सही इस्तेमाल और जितने भी केंद्र और राज्य सरकार की जो मोबाइल ऐप हैं उन पर रजिस्ट्रेशन कराकर अच्छा काम करने के लिए इसको ये पुरस्कार दिया गया है। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके बाद में ये जो पुरस्कार हैं इसको कौन से मंत्रालय के द्वारा दिया गया है, तो इसको मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज के द्वारा ये पुरस्कार प्रदान किए गए हैं। अब इसमें हम लोग देखेंगे कि जो कैटेगरी वन है, श्रेणी वन है, उसके तहत ई पंचायत पुरस्कार 2021 का लिस्ट देखेंगे। तो इसमें आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश को पहला स्थान प्राप्त हुआ है, असम और छत्तीसगढ़ को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है, उड़ीसा और तमिलनाडु को इसमें तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। तो ये तीनों आपको पता होना चाहिए।
अगला प्रश्न यहाँ पर बनेगा कि किस देश ने दुनिया का सबसे शक्तिशाली जलवायु परिवर्तन पूर्वानुमान सुपर कंप्यूटर विकसित करने की घोषणा करी है? तो हाल ही में ब्रिटेन देश जो है वो ब्रिटेन, तो हाल ही में यूके यानी कि ब्रिटेन देश ने दुनिया का सबसे शक्तिशाली ऐसा सुपर कंप्यूटर डेवलप करने की घोषणा करी है जो कि जलवायु का पूर्वानुमान लगाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि ब्रिटेन ने इस चीज़ को अनाउंस किया है। हाल ही में ई ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव इनिशिएटिव यानी कि ई दो हज़ार पच्चीस पहल जो है ये किसने शुरू करी है? तो इस पहल को शुरू करने वाले देश का नाम है, ऑर्गेनाइजेशन का नाम है W H O. World Health Organization ने हाल ही में ई ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव इनिशिएटिव नाम से एक पहल की शुरुआत करी है। इस पहल में क्या होगा कि अभी जो विश्व मलेरिया दिवस मनाया गया है, उसी, उसी दौरान ऐसे 25 देशों को इसमें डब्ल्यू एच ओ ने चिन्हित किया है जिनमें वर्ष 2025 तक मलेरिया को समाप्त करने की क्षमता है। ऐसे 25 देशों का एक ग्रुप बनाया गया है जिसको ई ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव इनिशिएटिव के नाम से डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में शुरू किया है। क्वेश्चन बनेगा कि आरबीआई की नई गाइडलाइंस के अनुसार अब बैंकों के जो एमडी और सीईओ हैं उनकी नियुक्ति कितने वर्ष से अधिक के लिए नहीं करी जा सकती। जैसे किसी भी एमडी और सीईओ को एक बार अपॉइंट किया गया है तो वो कंटिन्यूअसली 15 साल से ज़्यादा उस बैंक का एमडी और सीईओ नहीं रह सकता है। तो एक स्लॉट में 15 साल से ज़्यादा तक किसी भी व्यक्ति को किसी एक बैंक का एमडी एंड सीईओ अपॉइंट नहीं किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा देखो ये लिखा भी है एमडी एंड सीईओ और whole time director can not be held by the same incumbent for more than 15 years. तो 15 साल से ज़्यादा इसको नहीं रखा जा सकता है। साथ ही साथ में जो, जितने भी बैंक्स हैं उनमें जो कर्मचारी काम करते हैं उनकी जो अपर एज लिमिट है उसको भी एक फिक्स कर दिया है कि वो 70 साल से ज़्यादा का एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए। अगला प्रश्न है कि हाल ही में A I B A youth world boxing championship 2021 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो आंसर हो जाएगा इस इवेंट में भारत ने कुल 11 पदक जीते हैं। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा कि भारत ने इस इवेंट में कुल 11 पदक जीते हैं। देखो इसमें लिखा है India won India won 11 medals at 2021 AIBA Youth Men's and Women's World Boxing Championship held at Poland. अब इस प्रतियोगिता को कहाँ पर आयोजित किया गया है, इसमें लिखा भी है, इस प्रतियोगिता को पोलैंड देश में आयोजित किया गया है। इस प्रतियोगिता में इंडिया ने कुल 11 मेडल जीते हैं, जो कि सबसे ज़्यादा है। इंडिया ने इसमें 8 गोल्ड और 3 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। इस हिसाब से इस लिस्ट में, फाइनल मेडल टैली लिस्ट में इंडिया जो है ये पहले स्थान पर आता है। ठीक है, सबसे ज़्यादा 11 मेडल जीतकर पहले स्थान पर आता है। क्वेश्चन बनेगा, world penguin day, world penguin day प्रति वर्ष किस दिन मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा एवरी ईयर 25 अप्रैल को वर्ल्ड पेंगुइन डे मनाया जाता है। Option number C will be the right answer. इसमें आप इसका फोटो देख सकते हैं, वर्ल्ड पेंगुइन डे हर साल 25 अप्रैल को मनाया जाता है। क्वेश्चन बनेगा कि मंगल ग्रह पर भेजा गया चीन का पहला रोवर किस नाम से भेजा गया है? तो चीन का जो मंगल ग्रह पर भेजा गया चीन का जो पहला रोवर है उसका नाम है जूरोंग। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा जूरोंग। ठीक है, Z H U R O N G, ये जूरोंग नाम से मंगल ग्रह पर भेजा गया चीन का पहला रोवर है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका फोटो भी यहाँ पर देख सकते हैं। क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में चर्चा में चल रही जाइडस कैडिला हेल्थ केयर के प्रबंध निदेशक यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? तो हाल ही में जाइडस कैडिला कंपनी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रही है, जिसके जो प्रबंध निदेशक हैं उनका नाम है सार्विल पटेल। तो सार्विल पटेल इसका राइट आंसर हो जाएगा। Option number B will be the right answer. इस समय न्यूज़ में क्यों चल रहा है? क्योंकि 23 अप्रैल 2021 को इस कंपनी ने, भारत के जाइडस कैडिला ने एक कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का उत्पादन शुरू कर दिया है, जिसका नाम है Z Y C O V D Covid vaccine. ये जो वैक्सीन है इसको जाइडस कैडिला के द्वारा बनाया जा रहा है और 23 अप्रैल से उसने इसका उत्पादन भी शुरू कर दिया है। इस समय इस वजह से न्यूज़ में चल रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जाइडस कैडिला के द्वारा जेड वाई कोविड वैक्सीन इसका डेवलपमेंट किया जा रहा है। क्वेश्चन बनेगा कि विश्व बौद्धिक संपदा दिवस वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो एवरी ईयर 26 अप्रैल को, हर साल 26 अप्रैल को वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं happy world intellectual property day जो कि हर साल 26 26 अप्रैल को मनाया जाता है। Option number D will be the right answer. वर्ष 2021 के लिए इस दिवस का जो विषय है वो है IP and S M Es taking your ideas to market. ये वर्ष 2021 के लिए इस दिवस का सब्जेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन बनेगा, विवाद से विश्वास योजना हाल ही में किस मंत्रालय से संबंधित है? इस समय चर्चा में चल रही विवाद से विश्वास नाम से योजना किस मंत्रालय के तहत काम करती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, ministry of finance. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो योजना है, ये जो योजना है ये आपका मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से संबंधित है। Option number C will be the right answer. ये जो विवाद से विश्वास योजना है ये किस चीज़ से संबंधित है? ये योजना टैक्स डिस्प्यूट से संबंधित है। अगर आपको टैक्स संबंधी कोई डिस्प्यूट है तो उसके लिए आप इसमें पैसा जमा करके उसको सुलझा सकते हैं। तो ये टैक्स डिस्प्यूट सेटलमेंट स्कीम है। और ये कौन से प्रकार के टैक्स को निपटाना, निपटारा करती है? तो अगर आपसे ये प्रश्न पूछा जाए तो आंसर हो जाएगा ये डायरेक्ट टैक्स को निपटान करने की एक योजना है, प्रत्यक्ष कर विवाद निपटान की एक योजना है। इस समय न्यूज़ में क्यों चल रही है? न्यूज़ में चलने का बड़ा कारण है कि हाल ही में सरकार ने इसके लिए, इसके तहत जो विवाद हैं उस केस को सुलझाने के लिए आखिरी डेट 30 जून 2021 करने का फैसला किया है। इस यो, इस डेट तक इसका जो पेमेंट है वो आपको करना पड़ेगा। तो ये इसकी डेट जो है फाइनलाइज करी गई है। हाल ही में निम्नलिखित में से किस कैटेगरी श्रेणी के तहत राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2021 जो है वो प्रदान किए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा कि option number D all of the above. हाल ही में राष्ट्रीय पंचायत राज दिवस के अवसर पर ये जितने भी कैटेगरी आपको दिख रहे हैं, यानी कि दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार, नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार और ग्राम सभा विकास योजना पुरस्कार, इन तीनों कैटेगरी के तहत पुरस्कार जो हैं हाल ही में प्रदान किए गए हैं। ये आप देख सकते हैं तीनों कैटेगरी के तहत जो है प्रदान किए गए हैं। क्वेश्चन बनेगा, अंतर्राष्ट्रीय चेरनोबिल आपदा स्मृति दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो ये जो अंतर्राष्ट्रीय चेरनोबिल आपदा दिवस है ये एवरी ईयर 26 अप्रैल को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं international Chernobyl disaster remembrance day जो कि 26 अप्रैल को हर साल मनाया जाता है।
इस दिन यूक्रेन में 1986 में 1986 में एक रिएक्टर में भयंकर परमाणु विस्फोट हुआ था, जिसके चलते इस दिवस को याद किया जाता है। और यूनाइटेड नेशन ने 26 अप्रैल 2016 को इस दिन को घोषित किया था, जो कि इस बार 1986 को इसकी तीसवीं वर्षगांठ थी, तब से इसको लगातार मनाया जा रहा है। बार्सिलोना ओपन 2021 जो है किस खिलाड़ी ने जीत लिया है? तो हाल ही में राफेल नडाल ने बार्सिलोना ओपन 2021 का खिताब अपने नाम कर लिया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। Rafael Nadal outlast Tsitsipas to win Barcelona Open for twelfth time. Rafael Nadal ने बारहवीं बार इस प्रतियोगिता को जीत लिया है। विश्व पृथ्वी दिवस के अवसर पर भारतीय ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल द्वारा नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने के लिए किस वर्ष तक का एक लक्ष्य रखा गया है? तो नेट जीरो होने का, नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का ये जो लक्ष्य है ये 2050 तक के लिए रखा गया है। किसने रखा है? इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल के द्वारा विश्व पृथ्वी दिवस के अवसर पर वर्ष 2050 तक कार्बन डाइऑक्साइड का जो उत्सर्जन है इसको जीरो करने का लक्ष्य रखा गया है। हाल ही में किस राज्य में हरिहर योजना को शुरू किया गया है? तो हरिहर योजना को हाल ही में हरियाणा राज्य में लॉन्च किया गया है। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा कि हरियाणा में हरिहर योजना को शुरू किया गया है, जिसमें कि अनाथ बच्चों को उनका पालन पोषण, उनका खाना, उनका पढ़ाई का खर्चा, उनका शादी का खर्चा सब कुछ हरियाणा सरकार की तरफ से किया जाएगा। तो हरिहर योजना जो है ये हरियाणा राज्य से संबंधित है। क्वेश्चन बनेगा, वर्ष 2021 में ऑस्कर अवार्ड के कौन से संस्करण प्रदान किए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा इस बार जो ऑस्कर दिए गए हैं 2021 में, ये इसका तिरानवेवा, नाइन्टी थर्ड, नाइन्टी थर्ड संस्करण था जिसको हाल ही में प्रदान किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसमें बेस्ट मूवी का अवार्ड दिया गया है नो मैंस लैंड में, बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है चोल जाओ इसी मूवी के लिए, बेस्ट एक्ट्रेस फ्रैंकेस मैकडॉर्मैंड को दिया गया है और बेस्ट एक्टर का अवार्ड जो है एंथोनी हॉपकिंस को दिया गया है द फादर के लिए। तो ये आपको पता होना चाहिए। वर्ष 21 के लिए ऑस्कर अवार्ड में बेस्ट मूवी का अवार्ड किसे दिया गया है? तो बेस्ट मूवी का अवार्ड दिया गया है no man's land. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसको दिया गया है। इस मूवी का आप यहाँ पर फोटो भी देख सकते हैं, नो मैन मैड लैंड, जिसको सबसे अच्छी मूवी का अवार्ड दिया गया है। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, जल्दी से अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें।